मंदी का दौर भारी तबाही ला सकता है। जी हाँ, आर्थिक मंदी का दौर भारी तबाही ला सकता है। यह बात कही है देश की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी इन्फोसिस के डायरेक्टर और चेयरमैन नारायणमूर्ति ने। नारायणमूर्ति एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने सॉफ्टवेयर कंपनी इन्फोसिस को एक नई दिशा दी है और विश्व में उसका अपना एक अलग स्थान बनाया है। लेकिन अब नारायणमूर्ति ने देश की अर्थव्यवस्था को लेकर जो टिप्पणी की है वह बहुत मायने रखती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि नारायणमूर्ति इस देश के एक बहुत जवाबदार व्यक्ति हैं। उन्होंने कहा है कि देश के लोगों को थोथे देशवाद से बचाना होगा और देश में चल रहा आर्थिक मंदी का दौर भारी तबाही ला सकता है। लोगों के रोजगार जा सकते हैं, ऐसे में देशवाद के नारे मिथ्या साबित हो सकते हैं और सरकार को आर्थिक मंदी दूर करने के प्रयास करना चाहिए। कुल मिलाकर इस समय अर्थव्यवस्था की जो स्थिति है उसको लेकर नारायणमूर्ति का यह बयान बेहद मायने रखता है, क्योंकि बड़ी-बड़ी कंपनियों के डायरेक्टर राहुल बजाज और महिंद्रा ये सभी इस बात की ओर इशारा कर चुके हैं कि भारत की अर्थव्यवस्था पंगु हो रही है, लोगों को नौकरियों से निकाला जा रहा है, धंधे समाप्त हो रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है ऑटोमोबाइल सेक्टर से लेकर टेक्सटाइल सेक्टर तक और अन्य जगहों पर भी बहुत ज्यादा समस्याएं शुरू हो गई। ऐसे में नारायणमूर्ति की यह टिप्पणी बेहद मायने रखती है कि सरकार को समय रहते संभलना चाहिए, अन्यथा वैश्विक मंदी के दौर में भारत भी कहीं न कहीं फंस सकता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.